सब्सक्राइब तो दे चैनल आरके सर मैट्स वाले एंड प्रेस दे बैल आइकन तो बी नोटिफाइट फ्रम एवरी अपडेट स्टुडेंट्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल आरके सर मैट्स वाले तो मैं आज की इस वीडियो में आपको pairs of linear equations in two variables का एक topic जिसका नाम है substitution method वो समझाने वाला हूँ तो I hope आपने अभी तक चैनल को subscribe कर लिया है जो new है मेरे चैनल पे प्लीज जाके नीचे subscribe जरूर कर लीजिए हमने last वीडियो में exercise 4.1 को complete कर लिया था जो questions मैंने आपको कराए है वो बहुत ध्यान से आप देखिए तो मैं इस वीडियो में आपको substitution method का मतलब समझाता हूँ आप pairs of linear equations in two variables मतलब आपको दो equations दिये जाएंगे एक equation और दूसरा equation यहाँ पे substitution method क्या होगा उसको बहुत गौर से समझी आप substitution इसमें ही आपको समझ में आ जाएगा कि आपको करना क्या है substitute मतलब दो equations में से एक equation को हम एक term के तौर पे मान लेंगे और बाखी के पूरे terms को right hand side पे भी जा देंगे suppose मान लीजिए x और y है first equation का हम x term को left hand side पे रखेंगे बाखी के पूरे terms को right hand side पे ले लेंगे अब वही equation 2 को हम उसके अंदर जो x होगा वो हम first equation सो जो हमने माना था उसको उसके अंदर substitute कर देंगे substitute मतलब x की place पर x को हटा कर दूसरी values के अंदर रखेंगे solve करेंगे और हमें answer आ जाएगा तो एक example के दौर पर आपको मैं यहाँ पर problem ले लेता हूँ फिर हम detail study उसके ओपर कर लेंगे 2x minus y is equal to 5 और दूसरा वाला equation होगा 3x plus 2y is equal to 11 आईए देखते हैं अब इसको हम किस तरह से solve करते हैं यह रही आपकी equation number 1 और यह रहा equation number 2 तो आपकी मर्जी होगी आप चाहो तो first ले लो चाहो तो second ले लो तो मैं यहाँ पर first ले लूँगा 2x minus y is equal to 5 मुझे एक variable left hand side पे चाहिए बाखी के पूरे variables पूरे constants को मैं उदर ढगल दूँगा तो यह मुझे minus y अकेला दिख रहा है यहाँ पे तो मैं क्या करता हूँ इस 2x को उदर ले लूँगा so minus y is equal to यह already 5 यहाँ पे है यह उदर जाने पर यह हो जाएगा minus 2x अब यह minus y यह minus भी मुझे नहीं चाहिए तो इस minus को भी मैं उदर कर दूँगा तो यह minus इदर जाने पर पूरे science यहाँ पे change हो जाएंगे तो सबसे पहले 2x प्लस हो गया तो 2x पहले लिख लेंगे अब यह 5 minus 5 हो गया तो यह हो गया 2x minus 5 इसको मान लीजिए आप जो आपको अभी अभी आया है equation 3 क्या मानी आप इसको इसको मान लीजिए equation 3 अब यह equation 1 से हमने equation 3 को लाया इस 3 equation को आप equation 2 में substitute करिए जी हाँ यही होगा substitution y के place पे अब आप लिखेंगे 2x minus 5 इस equation 2 में तो यहाँ पे हमें लिखना होगा substitute यह बहुत important है substitute equation 3 in किसमें substitute करेंगे हम equation 2 में आए स्टार्ट करता हूँ मैं यहाँ पे सबसे पहले equation 2 लिख लूँगा क्या है यहाँ पे 3x plus 2y is equal to 11 तो 3x वैसे ही रहेगा plus 2 into y 2 तो वैसे ही रहेगा but y के place पे हमें यह substitute करना है तो लिखेंगे हम 2x minus 5 is equal to 11 अब चलिए इसको solve करते हैं 3x plus 2 into 2x 4x minus 2 into 5 10 is equal to 11 इस minus 10 को उधर भेज़ दीजिए so 3x plus 4x total how many x 7x is equal to 11 उधर ही था हमने minus 10 को भी उधर भीजा दिया तो यह बन गया plus 10 so 7x is equal to 21 now send this 7 to the other side x is equal to 21 divided by 7 7 1s आ 7 7 3s आ 21 so x is equal to how much you got हमें यहाँ पे x मिल गया 3 हमने यहाँ पे y को is equal to 2x minus 5 माना था equation 1 से उसको हमने equation 2 में substitute किया तो हमें x की value आ गई अब इसी तरह से आपको y की value भी आएगी कैसा आएगी यहाँ पे already आपने y is equal to 2x minus 5 रखा है अब इसको आपको बनाना है y value यह x की value इसमें substitute करिए answer आ गया जी हाँ फिर से आपको यहाँ क्या करना है लिखता हूं में substitute substitute x is equal to 3 in equation 3 यह equation 3 है तो हम उसमें substitute करेंगे क्या थी y की value y is equal to 2x minus 5 so y is equal to 2 into x की value कितनी आई 3 minus 5 अब इसको solve करें यहाँ पे करेंगे 2,3,6 minus 5 so y is equal to 1 तो यहाँ पे finally लिख लेंगे हम x is equal to 3 and y is equal to 1 तो यह दो values आ गए आपको x और y के substitution method से तो I hope आपको समझ में आ गया है substitution method किसे गहते हैं